Hello and welcome to my channel Usha Jaiswar arts calligraphy by Usha. So guys, यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। एंड यदि आप चाहते हैं अपनी हैंडराइटिंग इम्प्रूव करना, कर्सिव राइटिंग सीखना एंड calligraphy सीखना, तो आप मेरे चैनल के द्वारा बहुत ही आसान तरीके से लिखना सीख सकते हैं डिफरेंट स्टाइल्स में, डिफरेंट स्टाइल्स ऑफ राइटिंग। आप मेरे पिछले वीडियोस में जाकर काफ़ी सारी चीज़ें सीख सकते हैं, जैसे कि आपने देखा होगा मेरे चैनल में मैं sketching plus paper craft and calligraphy ये सभी आप सीख सकते हैं। So in this video we are going to learn how to write the capital letters in calligraphy. आप पिछले वीडियोस में जाकर अल्फ़ाबेट ए टू एल तक के लेटर्स को की फॉर्मेशन सीख सकते हैं, plus small letters in calligraphy की फॉर्मेशंस भी मैं सिखा चुकी हूँ, जो कि आप मेरे पिछले वीडियोस में मेरे चैनल में जाकर आप देख सकते हैं। उन्हें वॉच करके आप काफ़ी इजी तरीके से आप सीख सकते हैं। सो, आज के इस वीडियो में मैं आपको अल्फ़ाबेट एम से आगे की फॉर्मेशन सिखाऊंगी। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। एक बार फिर मैं आपको रिमाइंड करा दूं कि हमें calligraphy सीखने के लिए फोर लाइन नोटबुक की आवश्यकता पड़ती है, यदि आपके पास अवेलेबल हो। अगर नहीं हो तो आप नॉर्मल कॉपी भी यूज़ कर सकते हैं, plus any pencil you can use, किसी भी तरह की पेंसिल आप यूज़ कर सकते हैं। और फोर लाइन कॉपी यूज़ करेंगे तो आप काफ़ी ईजी तरीके से आप अपनी हैंडराइटिंग इम्प्रूव कर सकते हैं और अपनी राइटिंग में आप चेंजेस देख सकेंगे। सो लेट्स स्टार्ट. पिछले वीडियो में हम एल तक के अल्फ़ाबेट्स की फॉर्मेशन सीख चुके थे। Now in this video we are going to start with M. तो देखिए, जैसे जैसा कि हमारा बेसिक बेस जो था कैपिटल लेटर का, देखिए वो मैंने आपको समझाया था। हमें फर्स्ट लाइन रेड लाइन से स्टार्ट करना है। यहाँ से स्टार्ट करेंगे, नीचे आएंगे जब हम तो पेंसिल को डार्क चलाते हैं एंड ऊपर की तरफ जाते हैं तो पेंसिल को बहुत हल्के हाथ से चलाते हैं। तो देखिए आप ऊपर से नीचे की तरफ आ रहे हैं, तो मैं पेंसिल को डार्क चलाते हुए लेके आऊँगी, रेड लाइन से थोड़ा झुकाते हुए लेके आएंगे। ये हमारा बेस है हर अल्फ़ाबेट का, मोस्टली हर अल्फ़ाबेट इसी बेस पे रहेंगे इस स्टाइल में। ये देखिए आप यहाँ से आएंगे, थोड़ा टेढ़ा लेते हुए आना है, थर्ड लाइन टच करेंगे, देन सेकंड लाइन तक जाना है, गोल घुमाते हुए एक डॉट पे ख़त्म करना है। देन अगेन यहीं से जिस डायरेक्शन में आपने जिस आपने स्लांटिंग जितना लिया था उसी उसी के जितना ही हमें वापस नेक्स्ट एम की दूसरी लाइन यहाँ से बनानी है। देखिए आप, देन यहाँ से अगेन ऊपर जाना है एंड नीचे आना है।
एक बार फिर देखेंगे, रेड लाइन से स्टार्ट करेंगे, नीचे आएंगे टेढ़ा एंड सेकंड लाइन टच करते हुए थर्ड से सेकंड पे जाके राउंड घुमाएंगे। नाउ नीचे आएंगे, फिर से देखिए, एक बार फिर देखते हैं। देखिए हम नीचे आएंगे तो पेंसिल को डार्क चलाएंगे और जब हम ऊपर जा रहे हैं तो पेंसिल को लाइट एंड नीचे आएंगे अगेन डार्क। रेड लाइन से नीचे नहीं आना चाहिए आपका। एक बार स्मॉल एम की फॉर्मेशन भी बता दूं मैं आपको। हमें यहाँ से सेकंड लाइन से थोड़ा नीचे से स्टार्ट करना है। तो देखिए सेकंड लाइन से थोड़ा नीचे से स्टार्ट करना है, पेंसिल सेकंड लाइन टच करके देन अगेन नीचे आएंगे, थोड़ा डार्क लेंगे, हल्के हाथ से वापस ऊपर जाएंगे टेढ़ा एंड अगेन नीचे आएंगे। This is small M. एक बार फिर से देखते हैं। देखिए आप जब भी पेंसिल मेरी ऊपर की तरफ गई है मैंने लाइट पेंसिल चलाई है, जब नीचे की तरफ हम आएंगे तो पेंसिल डार्क चलाएंगे। आपका लाइट एंड डार्क का डिफरेंस दिखाई देना चाहिए एंड आपको हर अल्फ़ाबेट के लिए प्रैक्टिस ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है। थ्री टू फोर पेजेस अगर आप पर लेटर की करेंगे तो आप अपनी हैंडराइटिंग में इम्प्रूवमेंट जल्दी देख पाएंगे, जल्दी सीख पाएंगे। आप जितना आप प्रैक्टिस को टाइम देंगे उतना आप जल्दी सीख सकेंगे। So this is the M capital and small. Now the alphabet N. देखिए आप जिस तरह से हमने एम का की स्टार्टिंग की थी उस वो बेस हमारा रहे वही रहेगा। ऊपर से आएंगे डार्क टेढ़ा राउंड घुमाते हुए इस तरह से। Now again यहीं से एम की तरह ही नीचे लाना है इसको। देखिए आप ये पॉइंटेड होना चाहिए यहाँ से एंड बिना हाथ उठाए ही आपको हल्के हाथ से ये करना है इस तरह से। This is the alphabet N. फिर से देखिए टेढ़ा आएंगे, राउंड घुमाते हुए, सर्कल लेते हुए डॉट पे ख़त्म करेंगे। देन अगेन यहीं से फिर से देखिए फिर से। पॉइंटेड होना चाहिए आपका N. Then again now small N की फॉर्मेशन देखिए आप। जिस तरह से हमने एन बनाया था उसी तरह से एन की भी फॉर्मेशन है सेम। यहाँ से स्टार्ट करेंगे सेकेंड लाइन से थोड़ा नीचे से लाइट पेंसिल, then नीचे आएंगे डार्क, अगेन ऊपर की तरफ जाएंगे लाइट, नीचे आएंगे डार्क। एम और एन आपको समझ में आ गया होगा। Now the alphabet ओ, तो देखिए आप ओ की फॉर्मेशन जो है थर्ड लाइन से हमें स्टार्ट करनी है। थर्ड लाइन से स्टार्ट करेंगे, हल्के हाथ से ऊपर जाएंगे, देखिए आप यहाँ तक आके रुकेंगे हम। Then again इसी लाइन पे वापस आएंगे, डार्क पेंसिल चलाते हुए नीचे आएंगे, थोड़ा सा गोल लेते हुए ऊपर जाएंगे, इसको टच करेंगे यहाँ से एंड ऐसे छोड़ देंगे। फिर से देखिए अगेन थर्ड लाइन से नीचे से स्टार्ट करना है, ऊपर जाएंगे लाइट पेंसिल, नीचे आएंगे डार्क चलाते हुए उधर उसके ऊपर ही एंड गोल घुमाते हुए लाइक this. नीचे से स्टार्ट करना है। कैपिटल एंड स्मॉल ओ की फॉर्मेशन सेम रहेगी। कैपिटल ओ जो है हमारा वो थ्री लाइंस में हम बनाएंगे और स्मॉल ओ जो है वो हमारा टू लाइंस में बनेगा, ओनली मिड की टू लाइंस जो है सेकेंड एंड थर्ड लाइन में। देखिए आप थर्ड लाइन से स्टार्ट करना है हमें। थर्ड से स्टार्ट करेंगे, स्लांटिंग लेंगे, हल्की पेंसिल चलाएंगे, नीचे आएंगे डार्क, ऊपर जाएंगे लाइट एंड ये भी लाइट।
Now alphabet P, तो हमारा बेस वही रहेगा पी के लिए भी। यहाँ से आएंगे, हम स्टार्ट करेंगे third line, second first line से नीचे आएंगे थर्ड लाइन तक राउंड लेते हुए। नाउ यहाँ से हम लेंगे, थोड़ा सा गोल घुमाएंगे नीचे लाके। फिर से देखिए, रेड लाइन से स्टार्ट करना है, टेढ़े आएंगे सर्कल में लेते हुए राउंड शेप में डॉट पे रुकेंगे एंड यहाँ से पेंसिल को लेके आके नीचे जाके एक बार फिर से ऊपर। This is the P. Again देखिए, रेड लाइन से स्टार्ट करेंगे, नीचे आएंगे राउंड शेप लेते हुए, यहाँ से लेते गोल घुमा के नीचे आके और स्मॉल पी देखेंगे आप, स्मॉल पी की फॉर्मेशन है। थर्ड लाइन से स्टार्ट करना है, जिस तरह से हम एल ड्रॉ करते हैं उसी तरह की से स्टार्टिंग होगी इसकी। रेड लाइन को टच करेंगे फर्स्ट, टच करके थोड़ा सा गैप करके नीचे आएंगे, डार्क में नीचे आते हैं तो डार्क, ऊपर जाते हैं तो लाइट। अगेन इसी के ऊपर जाके this is alphabet P in small letter. Now capital Q, देखिए आप क्यू की फॉर्मेशन हम रेड लाइन से ही स्टार्ट करते हैं। ऊपर से नीचे की तरफ आएंगे, डार्क पेंसिल चलाएंगे, ऊपर वापस गोल घुमाते हुए जाएंगे हल्के हाथ से एंड ये क्यू रहेगा हमारा। ऊपर से आएंगे डार्क पेंसिल, नीचे से जाएंगे लाइट एंड ऊपर ये टच करते हुए नीचे गोल घुमाते हुए आएंगे। फिर से देखिए, क्यू और ओ में कंफ्यूज नहीं होना है आपको। ओ की को जो हम पेंसिल को घुमाते हैं वो ऊपर की तरफ जाता है, क्यू जो है वो नीचे की तरफ आता है।
Now small Q, तो देखिए आप रेड थर्ड लाइन से स्टार्ट करना है, टेढ़ा ले जाएंगे हल्का, देन गोल घुमाते हुए वापस आएंगे नीचे आके, दिस इज क्यू। फिर से देखिए, तो ये क्यू अल्फ़ाबेट कंप्लीट होता है। आई होप आप सभी को समझ में आया होगा अच्छी तरह से। तो आपको करनी है रेगुलर प्रैक्टिस हर अल्फ़ाबेट के लिए। आपको एटलीस्ट फोर पेजेस ज़रूर से आपको प्रैक्टिस करनी है, तभी आप अपनी राइटिंग को अच्छी तरह से परफेक्टली सीख पाएंगे और, और मुझे पूरा विश्वास है आप ज़रूर से सीखेंगे। तो दैट्स ऑल फॉर टुडे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। And thanks a lot for watching the video. Thank you guys, good bye.